navodaya vidyalaya समिति द्वारा निर्धारित navodaya vidyalaya Entrance Exam के लिए लेटेस्ट सिलेबस और पैटर्न के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। मतलब कि इस साल का जो navodaya vidyalaya Entrance Exam होगा उसमें कौन-कौन से चैप्टर्स आपसे पूछे जाएंगे, क्या पैटर्न रहेगा, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स के होंगे एंड कुल मिलाकर कितने मार्क्स का आपका पेपर होगा। मतलब कि जो बच्चे इस साल छठवीं क्लास में, सिक्स्थ क्लास में एडमिशन के लिए फॉर्म भरने वाले हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। क्योंकि कहा जाता है जब भी किसी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन किया जाता है, हम पढ़ते हैं, उससे पहले उस एग्जाम के बारे में जानना जरूरी होता है, उसके पैटर्न और उसके सिलेबस के बारे में जानना जरूरी होता है। आप सभी का हार्दिक स्वागत है all rounder BSS coaching institute में, जहां पर navodaya vidyalaya entrance exam sixth, ninth और Sainik School entrance exam के लिए प्रिपरेशन करवाई जाती है। हमारे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज, हमारे टेलीग्राम चैनल और साथ ही साथ हमारे एंड्रॉइड एप्लीकेशन के ऊपर नवोदय विद्यालय और Sainik School की कोचिंग दी जाती है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवोदय विद्यालय सिक्स्थ के jnvst के सिलेबस के बारे में, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जानकारी आप सभी के लिए, थोड़ा सा समय देकर के इसको जरूर सुनिए। हमारे एंड्रॉइड एप्लीकेशन के अंदर सिक्स्थ क्लास के एंट्रेंस एग्जाम के लिए ऑनलाइन कोर्सेज दिए जा रहे हैं, जिस बैच का नाम, जिस कोर्स का नाम है सारथी बैच। ये सारथी बैच है सिक्स्थ वाले बच्चों के लिए। जो भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं या कोई बच्चा देख रहा है तो वो अपने पेरेंट्स को ये वीडियो जरूर बताएं, ये जानकारी उन तक जरूर दीजिए कि All Rounder BSS के एंड्रॉइड एप्लीकेशन के अंदर सारथी बैच दिया जा रहा है, जिसके अंदर navodaya vidyalaya Entrance Exam के लिए recorded videos, last year question papers, model papers, e notes, mock test, quiz, एक बुक आपको फ्री में आपके घर पे भेजी जाएगी, दो Model Papers आपके घर फ्री में भेजे जाएंगे, दो ओएमआर सीट आपके घर फ्री में भेजी जाएगी। सो, इस बैच के अंदर और भी बहुत कुछ है, सारा एक्सपीरियंस आपके लिए झोंका जाएगा एंड आपको नवोदय विद्यालय जरूर पहुंचाया जाएगा। सो, इस बैच को आज ही एनरोल कीजिए और एक कूपन कोड है, एक ऑफर कोड है सोलंकी सर, इसका यूज कीजिए, आपको 15% का ऑफ अभी के अभी मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाइए, सर्च कीजिए All Rounder BSS, आपको सर्च करना है All Rounder BSS, ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार का लोगो है, इसको इंस्टॉल कर दीजिए, इसके अंदर अपना अकाउंट बनाइए और साथ ही बैच को आज ही एनरोल कर दीजिए। नाइन्थ वाले बच्चों के लिए भी यहाँ पर मारुति बैच है और Sainik School के लिए योद्धा बैच हमने रिलीज किया है। आइए भाई बात करते हैं बिना बहस किए हुए। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर जाकर के सर्च कीजिए All Rounder BSS underscore official, इसको आज ही ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि यहां पर भी आपको स्टडी मटेरियल देखने को मिलता है। यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कीजिए। बात करते हैं नवोदय विद्यालय के लेटेस्ट सिलेबस के बारे में।
अब की बार नवोदय पार। देखिए, सबसे पहले नवोदय विद्यालय के पैटर्न को थोड़ा सा समझते हैं। नवोदय विद्यालय ने क्या दिया है आपको कि देखिए, इस वीडियो में हम क्या क्या जानने वाले हैं। आपको मानसिक योग्यता, मेंटल एबिलिटी, मैथमेटिक्स मतलब कि गणित, हिंदी या इंग्लिश या फिर कोई भी लैंग्वेज, यहां पर गुजराती हो सकती है, मराठी हो सकती है, जो भी लैंग्वेज आपने चूज किया है वो लैंग्वेज आपको देखने को मिलेगी। फिर हम बात करने वाले हैं कंपोजिशन ऑफ द टेस्ट, परीक्षा की संरचना, मतलब कि कितने क्वेश्चंस कितने मार्क्स के मिलते हैं। चलिए सबसे पहले पैटर्न को समझते हैं, संरचना को समझते हैं। कुल मिलाकर तीन section Navodaya Vidyalaya entrance exam six के, के अंदर दिए जाते हैं। सबसे पहला सेक्शन जो होता है, सबसे बड़ा सेक्शन जो होता है और जो सेक्शन सबसे इजी माना जाता है, मानसिक योग्यता, मेंटल एबिलिटी, जिसके 40 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं एंड हर क्वेश्चन 1.25 नंबर का होता है। कुल मिलाकर 50 नंबर की मानसिक योग्यता मतलब कि मेंटल एबिलिटी आपको देखने को मिलती है। दूसरा सेक्शन होता है मैथ्स मतलब कि मैथमेटिक्स, गणित जिसको हम बोलते हैं, जिसके 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर क्वेश्चन 1.25 नंबर का होता है। 25 नंबर की गणित आपको देखने को मिलती है, जिसको सबसे हार्ड कॉन्सेप्ट, हार्ड सेक्शन माना जाता है, बहुत सारे बच्चे मानते हैं। चलिए, एंड तीसरा सेक्शन है अपना लैंग्वेज, जहां पर इंग्लिश, हिंदी, गुजराती, मराठी, जो भी लैंग्वेज आपने चूज की है वही लैंग्वेज आपको देखने को मिलेगी। इसके 20 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं एंड 25 नंबर के, मतलब कि हर क्वेश्चन 1.25 मार्क्स का। कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो कुल 80 प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। हर प्रश्न 1.25 नंबर का, मतलब कि 100 नंबर के आपका कुल मिलाकर एग्जाम हो जाता है। चलिए अब इसके बाद हम सबसे पहले मानसिक योग्यता, मेंटल एबिलिटी के 10 सेक्शन पूछे जाते हैं। देखिए 10 चैप्टर पूछे जाते हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। एक एक आप नोट कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए हम लोग बात करते हैं ओड वन आउट, असंगत को छांटना। सबसे पहला सेक्शन जो होता है, सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है, चैप्टर होता है मानसिक योग्यता का, वो है ओड वन आउट। इससे हमें चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। हर क्वेश्चन 1.25 मार्क्स का, मतलब कि पांच नंबर का अपना ओड वन आउट होता है, मतलब कि असंगत को छांटना। दूसरा हम लोग बात करते हैं सिमिलर फिगर्स, यानी कि समान आकृति। इसके भी हमें चार क्वेश्चन, हर क्वेश्चन 1.25 का, मतलब कि पांच नंबर के समान आकृति के सिमिलर फिगर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीसरा हमारा सेक्शन है पैटर्न कंप्लीशन, आकृति पूरक, मतलब कि आकृति को पूर्ण करना, पैटर्न को कंप्लीट करना। ये सारे चैप्टर्स, ये सारे जो भी मैं अभी आपको बता रहा हूं, सब कुछ हमारे बैच के अंदर, हमारे कोर्स के अंदर समझाया जाएगा, सिखाया जाएगा। एक एक चीज को आपको जो है स्टेप बाय स्टेप समझाया जाएगा पूरे एक साल में। ठीक है भाई, चलिए तो इसके भी आपको चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, हर क्वेश्चन 1.25 मार्क्स का, कुल मिलाकर पांच नंबर का ये हो गया। चौथा हम लोग बात करते हैं सीरीज कंप्लीशन, श्रृंखला पूर्ति। इसके भी हमें चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, 1.25 के हिसाब से पांच क्वेश्चन, सॉरी, पांच मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। फिर हम बात करते हैं एनालॉजी, मतलब कि वर्गीकरण के बारे में, रिलेशन वाले क्वेश्चंस के बारे में, संबंध वाले प्रश्न के बारे में। चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं 1.25 के हिसाब से, पांच नंबर के ये क्वेश्चंस भी हो गए। चलिए यहां पर पांच था, फिर सात आ गया सीधा, आठ नौ दस, ठीक है, एक हमारा बीच में छूट गया है, वो कौन सा है मैं आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहला हो गया odd one out, similar figures, pattern completion, series completion, analogy, mirror, folding, figure formation, embedded figure and mirror imaging भी आ गया। चलो ठीक है, मैं आपको बता देता हूं। ये है मान लीजिए सातवां आपने, ठीक है, या फिर इसको छठा मान लो, सातवां मान लो इसको, मिरर इमेजिंग, दर्पण प्रतिबिंब। इसके भी हमें चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, हर क्वेश्चन 1.25 का, मतलब कि पांच नंबर के ये क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं। आठवां हम लोग बात करते हैं फोल्डिंग, कागज को मोड़ना व कागज को काटना। इस प्रकार के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं। इस प्रकार के चार क्वेश्चन, मतलब कि हर क्वेश्चन 1.25 मार्क्स का, कुल मिलाकर पांच नंबर का आपको ये देखने को मिलता है। नौवां हम लोग बात करते हैं फिगर फॉर्मेशन का, आकृति निर्माण। पेपर के कुछ टुकड़े आपको दिए जाएंगे, उनको मिलाकर कौन सी आकृति, कौन सा फिगर फॉर्म किया जा, जा सकता है, बनाया जा सकता है। इसके आपको चार क्वेश्चन, मतलब कि हर क्वेश्चन 1.25, मतलब कि पांच नंबर के ये क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं। दसवां हम लोग बात करते हैं एम्बेडेड फिगर, सन्निहित आकृति। सन्निहित आकृति होती है, एम्बेडेड फिगर छिपी हुई आकृति होती है, उसको हमें निकालना पड़ता है। इसके भी चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, हर क्वेश्चन 1.25, मतलब कि पांच नंबर के ये भी मिल जाते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं, इसमें एक हमारा छूट चुका है, देखिए नौ आठ सात छह, छह नंबर हमारा छूट चुका है। छह नंबर कौन सा होगा, देखिए मैं आपको बताता हूं। ओड वन आउट हो गया, सिमिलर फिगर हो गया, पैटर्न कंप्लीशन हो गया, सीरीज कंप्लीशन हो गया, एनालॉजी हो गया, मिरर मिरर इमेज भी हो गया है, एंड फोल्डिंग पेपर भी हो गया है, फिगर फॉर्मेशन भी हो गया है, एम्बेडेड फिगर भी हो गया है। इसके अंदर एक सेक्शन आपका बच रहा है। नेक्स्ट इसके अंदर एक और सेक्शन है हमारा ज्यामितीय आकृति का, ज्योमेट्रिकल फिगर कंप्लीशन। छठवां आप लिख दीजिएगा geometrical figure completion, geometrical figure completion होता है ज्यामितीय आकृति निर्माण, ज्यामितीय आकृति निर्माण, ये अपना छठा चैप्टर होता है मानसिक योग्यता के अंदर, इसको नोट कीजिएगा। फिर हम बात करते हैं मैथमेटिक्स मतलब कि गणित के अंदर 20 चैप्टर। देखिए वैसे अगर हम ऑफिशियल जानकारी की बात करें तो यहाँ वहां पर आपको इकाइयां मिलती है, यूनिट्स मिलती है, उनको फिर एक्सपेंड किया जाता है, उनके अंदर और भी बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं। लेकिन जो All Rounder BSS बहुत सालों से बच्चों को पढ़ाता आ रहा है ऑनलाइन कोर्सेज के अंदर, कोचिंग्स के अंदर, एंड जो जवाहर नवोदय विद्यालय के अंदर क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसी हिसाब से इन 20 चैप्टर से बाहर कुछ भी नहीं आएगा। चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं गणित के, मैथमेटिक्स के 20 चैप्टर के बारे में। नंबर सिस्टम मतलब कि संख्या प्रणाली, संख्या प्रणाली से आपको जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे पहला चैप्टर हो गया नंबर सिस्टम, संख्या प्रणाली। दूसरा हो गया हमारा रोमन नंबर सिस्टम, रोमन संख्या प्रणाली। वैसे नंबर सिस्टम और रोमन नंबर सिस्टम एक ही बात है, लेकिन अगर आप रोमन नंबर सिस्टम को सेपरेटली अच्छे से पढ़ोगे तो और भी अच्छी बात होगी, आपका कॉन्सेप्ट और भी ज्यादा अच्छा हो जाएगा, आपका बेसिक बहुत ज्यादा बेहतरीन हो जाएगा। तीसरा हम लोग बात करते हैं होल नंबर्स मतलब कि पूर्ण संख्याएं। चौथा हम लोग बात करते हैं फ्रैक्शनल नंबर्स मतलब कि भिन्न संख्या। पांचवा हम लोग बात करते हैं फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स मतलब कि गुणनफल एवं गुणक। छठा हम लोग बात करते हैं डेसिमल नंबर्स या फिर इसका एक पूरा नाम है decimals and fundamental operations on them, दशमलव और उस पर आधारभूत संक्रियाएं। ये अपना छठा चैप्टर हो गया। सातवां चैप्टर जो आपसे पूछा जाएगा वो है एप्लीकेशंस ऑफ मेजरमेंट, मापन के अनुप्रयोग। आठवां चैप्टर है आपका सिंप्लीफिकेशंस ऑफ न्यूमेरल एक्सप्रेशंस, संख्यात्मक व्यंजकों का सरलीकरण। नौवां है अपना यूनिटरी मेथड, एक नियम। दसवां है अपना वर्क एंड टाइम, कार्य और समय। ग्यारहवां है हमारा डिस्टेंस टाइम एंड स्पीड, दूरी समय वो चाल। बारहवां है हमारा एरिया पेरीमीटर एंड वॉल्यूम, क्षेत्रफल परिमाप एवं आयतन। तेरहवां चैप्टर है अपना परसेंटेज मतलब कि प्रतिशत। चौदहवां है अपना प्रॉफिट लॉस मतलब कि लाभ एवं हानि, लाभ एवं हानि, ठीक है। एंड पंद्रहवां है अपना सिंपल इंटरेस्ट मतलब कि साधारण ब्याज, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर पंद्रह चैप्टर तो अभी यहां तक हो गए। यहां पर जो परसेंटेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है एंड सिंपल इंटरेस्ट है, ये सब के सब कनेक्टेड चैप्टर्स हैं। मतलब कि सबसे पहले आपको परसेंटेज पढ़ना पड़ेगा, फिर प्रॉफिट लॉस आप पढ़ सकते हैं एंड then आप सिंपल इंटरेस्ट को पढ़िए तो आपका और भी अच्छे से कॉन्सेप्ट पूरा होगा। अभी यहां पर क्या है, हमने हिंदी में ट्रांसलेशन शायद भूल चुका है बंदा। स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, जिसको वर्ग एवं वर्गमूल कहा जाता है, वर्ग एवं वर्गमूल, वर्ग एवं वर्गमूल, ये अपना हो गया सोलहवां चैप्टर, ठीक है। क्यूब एंड क्यूब रूट मतलब कि घन एवं घनमूल, घन एवं घनमूल, घन एवं घनमूल भी आपका हो गया। एंड अठारहवां चैप्टर है रेशियो एंड प्रपोर्शन, अनुपात एवं समानुपात, अनुपात एवं समानुपात, अनुपात एवं समानुपात एक चैप्टर आपका ये भी हो गया। एंड उन्नीसवां चैप्टर है अपना अप्रोक्सीमेशंस ऑफ एक्सप्रेशंस, संख्यात्मक व्यंजकों का, सॉरी व्यंजकों का सन्निकटन, व्यंजकों का सन्निकटन, सन्निकटन आपको पता है ना क्या होता है, व्यंजकों का सन्निकटन, ये एक चैप्टर है आपका। एंड बीसवां चैप्टर है आपका एवरेज, मतलब कि औसत, औसत आपका बीसवां चैप्टर हो जाता है। तो कुल मिलाकर मैंने आपको 20 मैथ्स के चैप्टर बताए हैं। देखिए मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं। सबसे पहला अपना चैप्टर है यहाँ पर संख्या प्रणाली, दूसरा है रोमन संख्या प्रणाली, तीसरा है पूर्ण संख्या, चौथा है भिन्न संख्या, पांचवा है गुणनफल एवं गुणक, छठा है अपना दशमलव संख्याएं, सातवां है अपना मापन के अनुप्रयोग, आठवां है हमारा संख्यात्मक व्यंजकों का सरलीकरण, नौवां है हमारा एक एक नियम, दसवां है कार्य और समय, ग्यारहवां है दूरी समय व चाल, बारहवां है अपना क्षेत्रफल परिमाप एवं आयतन, फिर है अपना प्रतिशत, फिर अपना आता है लाभ और हानि, फिर अपना आता है साधारण ब्याज, फिर अपना आता है वर्ग एवं वर्गमूल, घन एवं घनमूल, अनुपात और समानुपात, संख्यात्मक व्यंजकों का सन्निकटन और औसत। ये अपने 20 चैप्टर जो है मैथमेटिक्स मतलब कि गणित के अंदर पूछे जाते हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इंग्लिश के बारे में, अंग्रेजी के बारे में। सो आपको बेसिक ग्रामर पूछी जाती है, जो इंग्लिश के अंदर बेसिक ग्रामर होती है। आपने जो भी लैंग्वेज चूज किया, चाहे वो गुजराती है, मराठी है, इंग्लिश है, हिंदी है, उसके अंदर बेसिक जो ग्रामर होती है, व्याकरण होती है, वो आपसे पूछी जाती है। साथ ही साथ आपको उसके अंदर चार पैसेज देखने को मिलते हैं, हर पैसेज के अंदर पांच क्वेश्चन होते हैं। इस हिसाब से आपके कुल 20 क्वेश्चन जो है यहां से देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से आप अगर हिंदी की बात करते हैं तो सामान्य व्याकरण है और आपको चार अनुच्छेद देखने को मिलते हैं, हर एक के अंदर पांच क्वेश्चन, कुल मिलाकर 20 क्वेश्चन, हर क्वेश्चन 1.25 का मतलब कि 25 नंबर की आपकी लैंग्वेज मतलब कि भाषा हो गई। ठीक है, सो इसी प्रकार से ये था navodaya vidyalaya का लेटेस्ट सिलेबस जो कि आपको जानना था, समझना था, हमने आपको बताया। अगर इसके बाद भी कोई आपकी क्वेरी है, कोर्स के बारे में कोई जानकारी चाहिए, हमारे WhatsApp number, calling number seven six one zero eight seven nine one zero eight या फिर six three seven six eight six zero six one four के ऊपर कॉन्टेक्ट कीजिए। हमारे Telegram channel all rounder all rounder B S S underscore official इसको आज ही ज्वाइन कीजिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए आप अगर इस वीडियो को फेसबुक या फिर यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं। धन्यवाद।